अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं चॉकलेट आइसक्रीम। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो पहले मैं नॉन स्टिक पैन में डालूँगी डेढ़ कप दूध। ये रूम टेम्परेचर मिल्क है, ठंडा या गर्म नहीं है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप डार्क चॉकलेट, इसको हम चॉप करके डालेंगे। आप चाहें तो मिल्क चॉकलेट का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो थोड़ी ज़्यादा स्वीट होती है। अब हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून कोको पाउडर या अनस्वीटेंड कोको पाउडर है। साथ में हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर। गैस को अभी हमने ऑन नहीं किया है, क्योंकि अगर आप गर्म दूध में कॉर्नफ्लावर और कोको पाउडर डालेंगे तो इसमें लम्स हो जाते हैं। तो पहले हमें इसे डालकर मिक्स कर लेना है, उसके बाद ही हम गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे। तो ध्यान रहे कि कोको पाउडर और कॉर्नफ्लावर दोनों अच्छे से इसमें डिज़ोल्व हो जाए दूध में। ये देखिए यहाँ पे ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑन रखेंगे और एकदम स्लो आंच पर हमें चॉकलेट को मेल्ट कर लेना है। तेज़ पे अगर आप इसे पकाएंगे तो चॉकलेट जो है जलने लग जाएगी, इसलिए स्लो पे चॉकलेट को मेल्ट करिएगा। चार से पाँच मिनट हो गए हैं। यहाँ पे देखिए चॉकलेट बहुत अच्छे से मेल्ट हो गई है। अब आप फ्लेम को तेज़ करके इसे अच्छे से कुक कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसका एक डो जैसा फॉर्म होने तक हम इसे पका लेंगे। ये थिक हो जाने लग जाएगा। देखिए यहाँ पे कॉर्नफ्लावर जो है थिक होने लग गया है। इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप जो है नॉन स्टिक पैन का यूज़ करें, नहीं तो ये बहुत जल्दी चिपकने लग जाता है। हमें इसे कंटिन्यूस चलाते रहना है और इसे पका लेना है। तो ये देखिए इसका यहाँ पे एक पेस्ट जैसा तैयार हो गया है। अब इसे हम मिक्स करके गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और अच्छे से इसे ठंडा कर लेंगे। अब एक बोल में मैं ऐड कर रही हूँ डेढ़ कप चिल्ड व्हिप क्रीम। आप अपनी पसंद की कोई भी क्रीम यूज़ कर सकते हैं, बस इसमें आइस क्रिस्टल्स नहीं होने चाहिए, लेकिन एकदम चिल होनी चाहिए। जितना मेजरमेंट मैं आपको बता रही हूँ आप वही इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह बहुत अच्छी सी आपकी रेसिपी बनकर तैयार होगी आइसक्रीम की। तो डेढ़ कप हम इसमें फ़्रेश क्रीम भी डाल देंगे। दोनों की क्वांटिटी हमें बराबर ही रखनी है और इसे हम विप कर लेंगे जब तक इसमें सॉफ्ट पीक्स ना फॉर्म हो जाए। स्लो से हाई पे जाएंगे हम इसे और विप कर लेंगे। तो ये देखिए इसमें सॉफ्ट पीक्स फॉर्म हो गई है। अब हम इसे रोक देते हैं।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ one third cup condense milk. Gram से ये टू हंड्रेड ग्राम्स है। ये सारा हम इसमें ऐड कर देंगे। अगर आप चाहते हैं कि इसमें कंडेंस मिल्क ना डालें तो आप इसमें शक्कर भी डाल सकते हैं। शक्कर को पीस के आप इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन कंडेंस मिल्क से इसमें बहुत अच्छी सी रिचनेस और फ्लेवर आता है। अब इसमें डालेंगे हम वन टीस्पून वनीला एसेंस। इसको वापस से अच्छे से विप कर लेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जानी चाहिए। तो ये देखिए हमारा जो चॉकलेट का मिक्सचर था वो भी अच्छे से ठंडा हो गया है। अब इसे एक बार हम इसे भी विप कर लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स वगैरह ना रहे। ये देखिए कितना डेकेडेंट सा हमारा ये चॉकलेट का मिक्सचर बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही टेस्टी दिख रहा है। इसे अच्छे से हमने विप कर लिया है। अब इस सारे मिक्सचर को हम अपने आइसक्रीम के बेस में डाल देंगे। इससे इसमें बहुत ही अच्छा सा चॉकलेट का फ्लेवर आता है और जो कॉर्नफ्लावर है उसकी वजह से हमारी आइसक्रीम बहुत स्टेबल बनती है। तो सारा मिक्सचर हम इसमें ऐड कर देंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ हमारी रेसिपी ज़रूर शेयर करिए। तो इसको एक बार वापस से हम विप कर लेते हैं ताकि सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिल जाएँ। तो ये देखिए चॉकलेट और क्रीम अच्छे से आपस में मिक्स हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप ठंडा दूध। बॉईल करके हमें इसे अच्छे से ठंडा कर लेना है, फिर इसमें हम ऐड कर देंगे और एक लास्ट टाइम हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप इसकी कंसिस्टेंसी देख रहे हैं। अगर आपको लगता है बहुत ज़्यादा गाढ़ा है, थिक है, तो आप इसमें थोड़ा सा मिल्क और ऐड कर सकते हैं। और अगर लग रहा है बहुत ज़्यादा आपका पतला हो गया, रनी हो गया है, तो आप इसमें व्हिप क्रीम ऐड कर सकते हैं थोड़ी सी और। तो अब चलिए हम इसमें डाल देते हैं चॉकलेट चिप्स। आप अपनी पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। तो चॉकलेट चिप्स को भी हम अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा आइसक्रीम का बेस बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं जिसमें हम इसे जमाने वाले हैं।
तो जो रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी है, इस रेसिपी से आप दो लीटर आइसक्रीम एकदम आसानी से बना सकते हैं। ये मेरा जो कंटेनर है वो दो लीटर का और ये एकदम फुल हो गया है। ये देखिए, अब इसे हम रख देंगे फ्रीज़र में आठ दस घंटे के लिए, जब तक ये अच्छे से जम ना जाए। थोड़ा सा हम इसके ऊपर चॉकलेट चिप्स और गार्निश कर देंगे। इसे ढक कर रख देंगे सेट होने के लिए। तो हमने इसे पाँच मिनट के लिए बाहर निकाल कर पहले रख दिया था। अब हम इसको स्कूप आउट करेंगे। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी सी क्रीमी सी हमारी चॉकलेट आइसक्रीम बनकर तैयार है। आप भी इसे ज़रूर बनाकर ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। आपके घर में सभी को ये बहुत पसंद आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा।